नहीं बाबा बालकनात हैं चुकि लगातार पार्टी ने इस्ट्रेटरजी बनाई है पहली बार जो 41 सीटे उतारी है वहाँ पर पूरी तरह से चुनाव को फसा दिया है कांग्रेस के दिगजों को चुनाव मैदान मोता रहा है वही भाजपाने आप जैसे दिगजों को मैदा मोतार पूरी तरहे से जीतने के लिए उतार है और प्रथान अंतरी उब मोदी जी सांसदों के साथ काम कर चुके हैं वह हमें सिखा चुके हैं उनचे हम बहुत कुछ सीख चुके हैं tया थो पहचानते हैं दो और भी उनको आत्म विश्वास हो जाता है जब नीचे सांसदों को जिम्मेदारी दी जा रही है और कारेकरताओं के अंदर भी एक इस तरह का उत्सा होता है कि हम अकेले नहीं हैं यह वही सेम चहरे नहीं नए लोगों को भी मौका मिल रहा है पहले लोगसभा मिले अब विधान सभा मिलेगा और यह rotation चलती रहेगी, यह rotation केवल भारती इंता पार्टी में ही हो सकती है, यह Congress में नहीं हो सकती, क्योंकि यह report card वाली राजनिती है, वन्शवाद वाली राजनिती नहीं, जहां तक चेहरे की बात है, देखे, यह जो चेहरे की लडाई हुई पिछले पात साल, राजिस्थान के frame करें अंदर, कि अशोक गेहलोत का चेहरा, fps का चेहरे की बात फ्य की लडाई के बर बात गिए ये इनको जो मिला था उससे संतुस्थ ही नहीं थे, हम जो मिलेगा हम उससे बिलकुल संतुष्थ हैं, नहीं मिलेगा उससे भी संतुष्थ हैं। क्योंकि जीवन के अंदर उतना ही मिलना चाहिए जितना उपरवारे लिखावा है। लेकिन ये Congress को ये digest नहीं होता, ये हजम नहीं होता, उनकी ये लड़ाई। तो चेहरे की लड़ाई तो गलत है। और अगर आप बोलें कि आपकी राजनिती, आप किस तरह का काम करेंगे, आप कैसे उसको परिभाशित कर सकते हैं, तो मैं एक शब्द में बोल सकता हूँ, मोधी। मोधी जी का जो चेहरा है, वो परिभाशित करता है कि हम किस तरह का राजनितिक यूग राजिस्थान में लेकर आएंगे। जिसके अंदर रिपोर्ट कार्ड की राजनिती होगी, मोधी जी का, उसमें राजिस्थान पूरी तरह से भागिदार बने, यह चेहरा परिभाशित करता है। और जंग या युद्ध, यहां मैं नहीं लड़ रहा, यह हमारे हजारों लाखों जो कारे करता हैं और जो समर्थक हैं, जो देख रहे हैं, जो हमारे काम को पहचानते हैं, जो मुझे पहचानते हैं, बारती जनता पार्टी की काम को पहचानते हैं, प्रदान मंतरी मोधी ज कि राजिस्थान के अंदर परिवर्तन हो के रहेगा जीत जनता जनारदन के हाथ में और मैं तो आपके माध्यम से उनसे विंती कर सकता हूं कि विश्वास जो है उनको उस विश्वास पर हम कायम रहेंगे और जीवन का तो मेरा एक ही लक्ष रहा है उसलिए मैं पैदा हुआ ह कि जीवन में मुझे कुछ करना है कि क्या जो लगातार कॉंग्रेस से कह रही है कंफ्लेक्स योजनाय लाए है इस दम पर रिपीट कर रहे है नारा भी दिया उन्होंने काम किया दिल से कॉंग्रेस फिर से इसके साथ ही मेरे एड़ों सवाल यह भी है राजवर्दम जी कि प रेट लिस्स बनी वी थी तो कॉंग्रेस ने जो ब्रश्टाचार करा है जिस तरह का अपराध हुआ है राजिस्ठाण में जिस तरह से बेरोजगारी हुई है उसकी कीमत तो जंता उनसे लेकर रहेगी और हमें उसकी भरपाई करनी पड़ेगी तो चेरी के आपने फिर से ब मुझे आके सोचते हैं तो राजिस्तां के अंदर अगर कुछ सोचा है तो राजिस्तां का भॉत बहुत होने वाला हैं अсь lugmas me कमल का निसान होगा कंवल हमारा निसान होगा जंता जनारवड़न के बल पर काहिकर्टाओं के बल पर वो चुनावी समर में उतर है और जीत का पूरी तरह से भरोसा देला रहे है